तो ये वीडियो randy orton की एक लाइव इवेंट की है जहां पर randy orton ने केविन ओवंस को कॉल आउट करा है, उन्हें एड्रेस करा है एंड बोला है कि जब मैं इस स्टेट से बाहर अपने स्टेट में आ जाऊंगा तो smackdown में मैं तुम्हारी हालत खराब करने वाला हूं। तो केविन ओवंस को randy orton ने यहां पर कॉल आउट करा है। तो देखना होगा smackdown के अंदर केविन ओवंस randy orton के इस कॉल आउट का क्या जवाब देते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट स्टोरी की, तो CM Punk के सर्वाइवर सीरीज स्टेटस को लेकर बड़ी अपडेट सामने आई है and according to reports CM Punk and Gunther का मैच होने वाला है सर्वाइवर सीरीज में फॉर वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप। तो आप लोग जल्दी से कमेंट करके प्रेडिक्शन करो, क्या CM Punk अपने रिटर्न के बाद जब उन्हें वर्ल्ड टाइटल के लिए फर्स्ट अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो क्या वो वर्ल्ड टाइटल को जीत पाएंगे या नहीं, कमेंट करके बताओ। एंड हाँ दोस्तों, CM Punk and Gunther का जो मैच है वर्ल्ड टाइटल के लिए वो सर्वाइवर सीरीज के लिए WWE की टीम ने लॉक कर दिया है। तो ये बड़ा मैच हमें देखने को मिलेगा सर्वाइवर सीरीज में। बात करें फाइनल स्टोरी की, तो बीस्ट brock lesnar के रिटर्न को लेकर अपडेट आ रही है। एंड दोस्तों रो के अंदर Cody Rhodes and Seth Rollins ने जब रेफरेंस दिया brock lesnar के रिटर्न का, उसके बाद ट्विटर पर ट्रेंड करने लगे, सोशल मीडिया पर हर जगह रूमर्स आने लगे कि भाई अब तो कंफर्म है brock lesnar WWE में आने वाली हैं। लेकिन दोस्तों अब एक और कंफर्म अपडेट आई है brock lesnar को लेकर, जिसके अकॉर्डिंग WWE company खुद इंटरेस्ट रखती है brock lesnar को वापस कंपनी में लाने के लिए। एंड WWE के एक टीम के मेंबर ने यह बताया है कि बोथ पार्टीज के बीच थोड़ी बहुत बातचीत हो रही है brock lesnar को वापस लाने की, यानी brock lesnar एंड WWE के बीच बातचीत चल रही है brock lesnar को वापस कंपनी में रिटर्न करवाने की। एंड दोस्तों ये न्यूज है वो कल रात को कह सकती हो ट्रेंड करने लगी सोशल मीडिया पर। तो भाई और ज्यादा चांसेस है वो बढ़ चुके हैं brock lesnar के WWE return के। लेकिन दोस्तों एक और अपडेट है brock lesnar को लेकर, जिसके अकॉर्डिंग जो विंस मैकमैहन के साथ जो एलिगेशन लगे थे brock lesnar पर एंड जो केस चल रहा है उन पर, वो दिसंबर 2024 तक होल्ड पर है, यानी अभी तक वो केस है वो सोल्व नहीं हुआ एंड मे बी दिसंबर के अंदर वो सोल्व हो जाएगा। एंड royal rumble 2024 में brock lesnar अपना पॉसिबल रिटर्न WWE में कर सकते हैं। तो आपको क्या लगता है brock lesnar वापस WWE में वापसी करेंगी या नहीं, एंड क्या आप लोग brock lesnar को वापस देखना चाहते हो या नहीं, कमेंट करके बता दो। वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना फॉर मोर इंटरेस्टिंग अपडेट।